नमस्कार है दोस्तों, भाइयों, बहनों एवं प्रिय सभी लोगों का सबसे पहले तो स्वागत है इस वीडियो में आने के लिए। दोस्तों आप सभी को बता दूं, इस समय करंटली बहुत ही बड़ा अपडेट आपके bihar स्टेट से रहेगा, स्पेशली india देश के bihar राज्य से है, जिसमें पूरे india से लोग, पूरे भारत देश से लोग उस राज्य में गए अपना exam देने, जिसका नाम था bihar bpsc TRE 3, ये उसका नाम था। इसके अंदर जो exam था बेसिकली वो आपका ये इस चीज़ का exam था टीचर्स recruitment का, जो कि bihar स्टेट के पूरे स्टेट भर में जितने भी स्टेट गवर्नमेंट में school हैं, बेसिकली वो school जो education विभाग के अंदर आते हैं स्टेट गवर्नमेंट में, इसके अलावा वो school जो कि S C S T welfare विभाग के अंदर school आते हैं, उसके अंदर 1 से 12 क्लास के टीचर्स के लिए recruitment के लिए bihar स्टेट में एक exam हो रहा था। recruitment के लिए ये exam हो रहा था। ये exam 15 मार्च को हुआ है 2024 में, यानी कि आज से करीबन 3 दिन पहले ये exam हो गया है उधर। लेकिन इसको भी लोगों द्वारा कहा गया है कि ये पेपर भी यूपी पुलिस recruitment की तरह लीक हो गया। ठीक है जी, मतलब यह है कि आप लोगों के लिए एक बैड न्यूज़ तो रहेगी कि bihar स्टेट के अंदर जो टीचर recruitment का exam था, जो स्पेशली 1 से 8 क्लास वालों का exam हो रहा था उस दिन 15 मार्च को, और वो जो है वो लीक हो गया है। और इसके ऊपर 70% से ज़्यादा चांसेस है कि ये पेपर कंफर्म्ड लीक हुआ है, 70% से ज़्यादा चांस, क्योंकि इसमें जो recruitment बॉडी था बेसिकली जो इसका exam करवा रहे थे, जो वो जिसका नाम है bpsc, bpsc मतलब हो जाता है bihar पब्लिक सर्विस कमीशन। ये दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट का एक कमीशन है बेसिकली, जो आपके, अ, पीसीएस, स्टेट पीसीएस के लिए भी यही लोग recruitment का exam करवाते हैं, और यही लोग bpsc ही आप लोगों का TRE मतलब जो टीचर्स recruitment होती है पूरे स्टेट भर के स्कूल्स में, वो भी इन्हीं को कराना होता है। ठीक है जी, तो मैं आपको बता दूं तो इन्हीं, इनके द्वारा अभी कंफर्म नहीं हुआ है कि लीक्ड हुआ है। ये कह रहे हैं कि अभी जो स्टेट की जो पुलिस है बेसिकली वो लगी हुई है इसके ऊपर, ये देखने में, ये ढूँढने में कि क्या सही में ये पेपर लीक हुआ है या नहीं। उन्होंने अभी तक करीबन 200 से 300 के लगभग लोगों को अपने हिरासत में ले लिया है पुलिस ने स्पेशली। और आपके स्टेट में जो आपका ईओसी है उन्होंने भी इस चीज़ में आप लोगों को जो है ई, EOU, EOU आपके स्टेट में है, उसके अंदर भी इन लोगों ने अभी तक मैं आपको बता दूँ 200 से 300 लोगों को अपने हिरासत में लिया है। बेसिकली हिरासत में लेना मतलब ये हो जाता है कि कस्टडी में ये लोग हैं, ये पुलिस के पास अभी हैं, मतलब कि ये वो लोग हैं बेसिकली जिन लोगों का इस recruitment के exam को लीक कराने के लिए ये लोग जिम्मेदार हैं इसके अंदर। ठीक है, और इसके अंदर ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ दूसरे कोई लोग हैं, इसके अंदर बाहर के लोगों के अलावा वो लोग भी जिन्होंने इसका exam दिया था वो लोग भी इसके अंदर हैं। मतलब समझिए, जिन लोगों ने इस recruitment का exam दिया है, जो लोग देने वाले थे, जो बेसिकली एस्पिरेंट थे जिनको इसका exam देना था, वो लोग भी इसके अंदर शामिल हैं Paper Leak करवाने में। सोचने वाली बात है, बाहर का कैंडिडेट, बाहर का कोई अगर लीक करवा रहा है तो ठीक भी है कि चलिए उसका तो exam नहीं था, वो लीक करवा रहा था इसलिए पैसों की लालच में। लेकिन इसके अंदर वो लोग भी जिन्होंने, जो लोग exam दे रहे थे बेसिकली इस vacancy को लेने के लिए, वो लोग भी इसके अंदर कुछ ना कुछ, वो लोग भी इसके अंदर इंक्लूड हैं। तो सारी डिटेल आपके साथ डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। सबसे पहले आप सभी लोगों का स्वागत है इस वीडियो में। अगर आप खासकर india देश से सुन रहे हैं, भारत देश से सुन रहे हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट, किसी भी यूनियन टेरिटोरी से सुन रहे हैं, whatever your place of residency, वहाँ जहाँ से भी आप लोग सुन रहे हैं, आप सभी लोगों का सबसे पहले तो स्वागत है इस वीडियो में, चाहे आप पूरे दुनिया में कहीं से भी सुन रहे हो। दोस्तों, india वालों के लिए खास वीडियो है। india देश के bihar स्टेट में एक साथ लगभग 80 से नब्बे हज़ार के करीब vacancy निकाली जाती है टीचर recruitment के लिए कि भाई आप आओ हमारे स्टेट में, हम स्टेट गवर्नमेंट के स्कूलों के अंदर टीचर्स को रिक्रूट कर रहे हैं 1 से 12 क्लास तक के लिए, जिसके अंदर हम टोटल 86,000 से लेकर 88,000 के बीच का कोई नंबर था, वो 87,700 के करीब vacancy निकाली गई थी bihar स्टेट में। और कहा गया कि हम इतने लोगों को रिक्रूट करके जॉब देंगे टीचर के लिए, अगर आप लोग ग्रेजुएट हो। बाकी सी टेट, बी टेट और अपने जो भी स्टेट के और All India टेट होते हैं, आपकी अगर क्वालिफिकेशन है उस सब्जेक्ट में, आप अगर india सिटीज़न हो, एज वाइज एलिजिबल हो, तो आपको ये vacancy मिलेगी। ये exam निकाल लोगे तो इस exam को पास करने के बाद आपको सिर्फ अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना है और जॉब ले लेनी है। और आपको पता हो, मैंने इसके लिए notification वीडियो डिस्कस किया था, फॉर्म भरने का प्रोसेस के ऊपर आपके साथ डिस्कशन किया था, तो उसी के अंदर आप ये देख सकते हैं कि पहला exam था bihar स्टेट के TRE 3 का, जो कि 15 मार्च के दो शिफ्टों में हुआ, ठीक है। इसके अलावा 16 मार्च का भी इनका exam था जिसको इन्होंने cancel कर दिया था, जिसमें ये लोग बाकी क्लासेस के लिए 1 से 8 के अलावा जो बाकी क्लास आपकी रह गई, जैसे कि 9 और 10 का exam जो होने वाला था वो 16 मार्च का था, जो कि उसको cancel करा गया, उसको बेसिकली उस दिन से हटाकर अब आगे कर दिया है। अब वो नई डेट क्या है, मतलब जैसे आपको बता दूं 20 मार्च के बाद कहीं ना कहीं इसमें नई डेट आ जाएगी। करीबन मैं मान सकता हूं कि ये आपकी 20 मार्च के बाद करीबन 9, 10 और 11, 12 वालों का exam होगा। और अभी जैसे लीक का खबर है कि लीक हुआ है वहाँ स्टेट में exam, तो मुझे नहीं लगता कि इतनी जल्दी ये लोग exam करवा लेंगे आपका। यानी आप मान सकते हैं कि आपका exam भी इसमें आगे बढ़ेगा। जिनके exam की डेट अभी नहीं आई है वो तो exam थोड़ा और आगे बढ़ जाएगा और इनका exam भी अब दोबारा होने के चांस हैं। लगभग लगभग मैं आपको बता दूं इनका exam होने के चांस 70% से ज़्यादा है। मैं 20 से 30% इसमें नहीं भी मान सकता हूं कि चलिए हम मान लेते हैं कि नहीं होगा exam, क्योंकि bpsc ने कह दिया कि नहीं है लीक, Paper Leak नहीं है, हम exam दोबारा नहीं करा रहे और हम इसी exam के बिहाफ पर जो लोग जैसा exam देकर आए हम सिलेक्शन दे देंगे। तो इसमें लगभग 20 से 30% चांस है, लेकिन 70% आपके लिए चांस इस recruitment में यही है कि आपका exam cancel होगा और exam दोबारा होगा, क्योंकि इसके अंदर दो, जो है दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे प्रूफ अभी तक मिल चुके हैं जिसके बिहाफ पर हम कह सकते हैं कि भाई ये exam leak हुआ है स्टेट bihar में टीचर recruitment के लिए, जिसमें पूरा india गया था इस पर फॉर्म भरने। केरला से गए कैंडिडेट, कर्नाटका से गए, हरियाणा से गए, उत्तर प्रदेश से गए, वेस्ट बंगाल से गए, हर स्टेट हर यूनियन टेरिटोरी से अपने अपने एरियाओं से वो लोग गए bihar स्टेट में exam देने, बेसिकली इस vacancy को लेने के लिए पूरे india देश से। ठीक है, इसमें मेनली ज़्यादातर लोग जो फॉर्म डालते हैं इस vacancy के लिए वो 1 से 8 क्लास के लिए ही डालते हैं, क्योंकि primary टीचर्स की vacancy भी ज़्यादा आती है और primary के लिए ही फॉर्म लोग ज़्यादा डालते हैं। तो इसीलिए मैं आपको बता दूं ये पेपर आपका लीक हो गया है और इसकी कंफर्मेशन काफ़ी Articles ने दी है, स्पेशली स्टेट का जो खुद का EOU है उन्होंने, उन्होंने भी इसके ऊपर आपकी जो है कंफर्मेशन दे दिया। उनका एक notice आया था जिसको, जिसके ऊपर वो ये बता रहे थे कि इसके ये जो आप लोगों का पेपर है, ये वाला जो आपका tre 3 का पेपर था, वो कई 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 लोगों से पैसे लेकर उनको आंसर शीट प्रोवाइड करने का एक प्रोसेस चल रहा था, जिसमें 10-10 लाख रुपए पर कैंडिडेट से चार्ज हो रहे थे और जिन भी लोगों ने दिए होंगे ये रुपए और बेसिकली उस उस, उस इंसान को पैसे दिए होंगे 10-10 लाख रुपए पर शीट पर, हर कैंडिडेट को 10-10 लाख रुपए देने के बाद ही उसको आंसर शीट मिली होंगी और ऐसे में बहुत लोगों को मिली भी हैं। और आपको बता दूं इसी बिहाफ पर ये जो आपका स्टेट bihar में जो आपका EOU है उनके द्वारा साफ साफ बता दूं दोस्तों, ये आपका bihar स्टेट में इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट है। इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट बेसिकली दोस्तों होता है, ठीक है जी, मैं आपको बता देता हूँ एक बार इसके अंदर देखिए, ये bihar स्टेट में आपका जो है यहाँ पर इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट है और इनके द्वारा बेसिकली आर्थिक एवं साइ-, साइबर अपराध प्रभा, प्रभाग है ये, ठीक है जी। तो बेसिकली ये एक यूनिट है, ये एक प्रभाग है, स्टेट के अंदर ही है, ये पुलिस का ये प्रभाग है और इनके द्वारा ये कंफर्मेशन कराया कि हाँ भाई Paper Leak हुआ है, लोग 10-10 लाख रुपए देकर ये जो है पेपर को खरीद रहे थे। कैंडिडेट जो लोग, जो लोग थे उन्होंने 10-10 लाख रुपए देकर इस आंसर शीट को खरीदा है बेसिकली इस exam को निकालने के लिए। ऐसा उनके द्वारा एक notice है जो उनके website पे आपको मिल जाएगा। स्टेट गवर्नमेंट के आपको EOU bihar के website पे जाना होगा, तो वहाँ से आपको क्लियर कट पता लगेगा कि एक notice दिया है जिसमें ये लिखा है कि 10-10 लाख रुपए हर कैंडिडेट से चार्ज हो रहे थे इसके अंदर और उसके बाद उसको आंसर शीट देकर इस exam के बिहाफ पर आंसर मिल रहे थे, जिससे वो अपने आंसर को प-, पता करने के बाद exam में जाकर देकर इस recruitment को निकाल सकता था। तो ये चीज़ें पता तो लगी हैं, लेकिन इसके अंदर अभी भी स्टेट गवर्नमेंट का जो bpsc है, बेसिकली जो recruitment बॉडी था, बेसिकली जो recruitment करवाने वाले लोग हैं, उन्होंने अभी तक इसमें कंफर्मेशन नहीं दिया है कि आपका Paper Leak है। वो कह रहे हैं कि अभी प्रोसेस चल रहा है। तो मैं आपको बता दूं सेवेंटी परसेंट चांस है कि आपका पेपर लीक है, यानी कि आपका ये मान के चल सकते हैं कि ज़्यादा चांस लीक के हैं और कम चांस है ऐसे जिसमें लीक नहीं है पेपर। तो कंफर्म तो भाई हो ही जाएगा दो चार दिन में, मान लीजिए वन वीक लग जाए ज़्यादा से ज़्यादा, या दो चार दिन में ही इस चीज़ का पता लगने वाला है आप लोगों को कि आपका पेपर लीक है या नहीं है, ठीक है। देखिए वैसे मैं आपको बता दूं आपका पेपर लीक ही है बिहार स्टेट वाला TRE 3 का जो पंद्रह तारीख को हुआ है, क्योंकि इसमें EOU ने भी इसके अंदर एक notice दे दिया है, आर्ट अलग अलग आर्टिकल भी कह रहे हैं इस चीज़ को, और काफ़ी लोग अरेस्ट भी हो गए हैं इसके ऊपर। तो कंफर्म तो भाई वैसे ही हो जाता है, जब इतना सब कुछ मिल गया तो आप फिर इसके अंदर आप वेट किस चीज़ का कर रहे हो। अब तो बस यही है कि आपको अपने Evidence निकालने हैं, जिसके पास से जो भी मिल रहे हैं उसके बाद बता देना है लोगों को कि हाँ भाई आपका पेपर दोबारा होना है, ठीक है। तो जिन जो लोग भी exam देकर आए हैं इसके अंदर मैं आपसे यही कहूँगा कि आपका पेपर अभी लीक कंफर्म नहीं हुआ है, तो ये ना माने कि लीक हो गया, लीक नहीं हुआ है, ऐसा ना माने। अगर आप ऐसा मानने लग जाओगे तो आप ये समझोगे कि भाई हमें दोबारा तैयारी नहीं करनी है, आप ऐसा समझोगे अगर आप ये समझोगे कि लीक नहीं हुआ है। तो मैं आपको यही कहूँगा अपनी तैयारियाँ रखें, अपनी प्रिपरेशन को रखें। मोस्ट ऑफ द चांस यही है कि exam दोबारा होना है, यानी exam दोबारा होने के चांस ज़्यादा है, नहीं होने के चांस तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि इस पेपर के लीक के चांस इन्होंने ज़्यादा बताए हैं। तो इस चीज़ पर थोड़ा ध्यान दे लेना। और मैं आपके साथ इस वीडियो में आपके बिहार पेपर टीचर recruitment को लेकर जो लीक के ऊपर सारे अपडेट हैं वो सारे इसी वीडियो में क्लियर कर दूंगा। कुछ दो चार न्यूज़ आर्टिकल्स को लेकर डिस्कशन होगा इस वीडियो में, स्पेशली खुद गूगल का जो डेटा है इसके ऊपर एआई द्वारा उसको लेकर थोड़ी बातें होंगी। और आपका जो bpsc ने आज करेंटली एक notice दिया है इसी recruitment के पेपर को लीक को लेकर, ये notice दिया है आपके exam के बाद, तीन दिन बाद दिया है, पंद्रह तारीख को exam हुआ है और इसके बाद ये लोग आज आप देखोगे ये तीन से चार दिन बाद इनका notice आ रहा है कि लीक हुआ है या नहीं हुआ है। तो आपको बता दूं bpsc ने अभी तो यही कहा है कि अभी लीक हम नहीं मान रहे हैं, लेकिन अगर ये लीक हुआ है तो उसके लिए हमने सारी चीज़ें सब जगह जांच चल रही है, सब जगह देखा जा रहा है। अगर ये लीक निकला तो फिर जो लोग हैं उनका तो फिर क्या हाल होगा आप जानते ही हो, बेसिकली वो तो बचने वाले हैं नहीं। इसके अलावा अगर उनका तो उनका तो चलो देख लेंगे, लेकिन आपका क्या होने वाला है, आपके लिए अगर लीक रहेगा तो उसका मतलब यही है कि आपका exam दोबारा होगा, ठीक है। तो सारी जानकारियाँ ले लेते हैं दोस्तों। आपको बता दूं बिहार स्टेट में एक से आठ क्लास का exam था ये बेसिकली, अभी तो आधा exam बाकी था, अभी तो इनका ही सही से नहीं हुआ तो बाकियों का कब कब होगा कैसे होगा कुछ नहीं कह सकता मैं, लेकिन आपको मैं सारी जानकारी बता देता हूँ इस लीक के ऊपर जो भी अपडेट रहेगा। तो किसी भी ऐसे भ्रम में ना आए कि लीक नहीं हुआ है हो गया है। आप सारी चीज़ें चीज़ें खुद न्यूज़ के आर्टिकल से देखें, काफ़ी जगह आर्टिकल से देखें, समझ आए तभी माने। अगर ये सब लोग कह रहे हैं कि लीक है तो मान लें, और ये कह रहे हैं नहीं है लीक तो भी उसको मान लें। और अगर ये कहते हैं कि अभी फिफ्टी फिफ्टी चल रहा है, देखते हैं कुछ समय में क्या पता लगता है, तो उसी चीज़ को माने, तो थोड़ा इसमें वेट कर लें। अब ये नहीं है कि लीक की खबर सुनकर आप अपने प्रिपरेशन को ना करें, प्रिपरेशन कर ले, जो आपका सिलेबस था उसको देखें, क्योंकि मोस्ट ऑफ द चांस यही है कि ये exam दोबारा होगा। जैसे आपको बता दूं यूपी स्टेट इंडिया देश का उत्तर प्रदेश राज्य है, बेसिकली उस स्टेट में भी देखा गया कि दो ऐसे exam बेसिकली दो ऐसे exam हैं जो वहाँ पर लीक हुए हैं और इसकी कंफर्मेशन कंफर्म हो गई है। आपको बता दूं कांस्टेबल exam भी वहाँ लीक हुआ है और आपका जो आ, समीक्षा अधिकारी समीक्षा अधिकार अधिकारी का जो पोस्ट था बेसिकली रेव्यू ऑफिसर का, आरओ और एआरओ दोनों पोस्ट का exam वहाँ पर लीक हुआ है और इसी चक्कर में वो वो भी exam दोबारा होना है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं उनका exam भी री exam में डाल दिया है और इसके अलावा कांस्टेबल exam भी री exam में डल चुका है, यानी करीबन आप मान सकते हैं दोनों ही exam वहां पर लीक हुए थे और ये कंफर्म कर दिया गया, खुद विभागों ने कंफर्म कर दिया है। मैं ऐसा नहीं कह रहा, मैंने आपको डिस्कस भी करके दिया था दोनों का, उनका Paper Leak हुआ था और प्रोटेस्ट वगैरह करने के बाद इनके इफेक्ट दिखते हैं लोगों के अंदर कि भाई प्रोटेस्ट हो जाता है काफ़ी ज़्यादा जब इसको लेकर होता है और जब Evidence वगैरह मिलते हैं उसके बाद ही विभाग द्वारा कंफर्मेशन होता है। कोई चार लोग अगर ऐसा कह दे कि Paper Leak है लीक है और हल्ला मचा दे तो उससे नहीं माना जा सकता जब तक कोई किसी को पकड़ ना ले उस चीज़ के ऊपर कि प्रूफ ना मिल जाए। प्रूफ मिल गई, सारी चीज़ें मिल गई, उसके बाद ही ये कहा जा सकता है कि हाँ सही में ये Paper Leak था और सही में ये पेपर दोबारा होगा। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। कांस्टेबल वाला मैं आपको बता देता हूँ जून के महीने में exam होना है क्योंकि उन्होंने पहले ही छः महीने का समय लिया है। अब देखिए एकदम से छः महीने बोला है तो आपके यूपी स्टेट का तो जून के अंदर exam होगा कांस्टेबल में। A R O R O वाला भी exam आप मान सकते हैं उनका exam भी जल्द ही हो जाएगा और आपका A R O R O वाला कह रहा हूँ मैं। और इसके अलावा जो ये वाला exam है अगर ये लीक हुआ होगा तो आप मान सकते हैं ये exam अप्रैल में जाएगा और अगर लीक नहीं हुआ होगा तो इसी के बिहाफ पर रिजल्ट बनेगा। ठीक है जी, चलिए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अभी हो सकता है कि कुछ लोग इसके ऊपर प्रोटेस्ट वगैरह कर रहे हो और करने भी लग जाएं दो एक दिन में, ऐसा भी देखने को मिल सकता है। लेकिन प्रोटेस्ट तभी करें जब इसका फ़ायदा निकल के आए, अदरवाइज़ कोई इसमें बेनिफिट लगेगा नहीं कि कुछ अगर आपके पास प्रूफ है तभी। ऐसा नहीं है कि आप कह रहे हैं कि नहीं भाई चार लोग वो लोग वो मेरा दोस्त कह रहा है कि Paper Leak हो गया तो मैंने मान लिया, इस चीज़ पे ना थोड़ा बिलीव ना करें। ठीक है, किसी के कहने भर से ना माने, प्रूफ देखकर ही इस चीज़ को माने। चलिए हम आगे bpsc के website पे, मैंने इस website का और जो आज का notice है वो वीडियो के नीचे दे दिया है, उसको देख लेना, पूरी वीडियो समझ लो, सारी चीज़ें डिस्कस कर रहा हूँ। All India के लिए जानकारी रहेगी क्योंकि पूरा india इस पर एलिजिबल था, सभी ने फॉर्म डाले थे क्योंकि वैकेंसियाँ खुद में ही अस्सी से नब्बे हज़ार थी, तो लोग लोगों के फॉर्म ऑब्वियसली इसमें लाखों में गए होंगे, करीबन पाँच पाँच लाख से ऊपर प्लस तो फॉर्म लोगों ने डाले ही होंगे। vacancy का फाइव टाइम तो गया ही होगा। ठीक है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं, आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले एक नव Bharat Times नाम का एक आर्टिकल बनाने, एक न्यूज़ मीडिया प्लेटफॉर्म है बेसिकली, उनका एक आर्टिकल है, उसको मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो Bihar teacher exam paper leak TRE तीन परीक्षा अब तक रद्द नहीं, इन्होंने कहा है कि भाई अभी तक Paper Leak हो गया लेकिन इसको रद्द नहीं करा है इन्होंने। और bpsc की ओर से ये आई सफाई, उन्होंने एक सफाई भी दे दी है। मैं आपको क्लियर कट बता दूं कि bihar में थर्ड फेज का टीचर exam से जुड़ा पेपर लीक हो गया है। दो दिन पहले ही कुछ अभ्यर्थियों के पास यह उपलब्ध था। अब देखिए भाई, जहां पर अगर अभी सेंटर में जाकर पंद्रह तारीख को exam होने वाला था और लोगों के पास यही exam तेरह तारीख को था, ठीक है, लोग जो exam देने वाले थे उनके पास इस बात की पुष्टि हो चुकी है, मतलब कि ये ये कह रहे हैं कि पुष्टि हो चुकी है। देखिए इनके आर्टिकल में क्या लिखा है, देखिए भाई नव Bharat Times का आर्टिकल दिखा रहा हूँ साफ साफ, और इसमें आप देख लो, इन स, इन सब के बीच बड़ी बात ये कि TRE परीक्षा को अब अब तक रद्द नहीं किया गया है। इस पर इस पर bihar लोक सेवा bpsc की ओर से सफाई आई है, मतलब सफाई मतलब कि उनके द्वारा क्या जवाब है वो भी यहाँ आ चुका है। bihar स्टेट में पटना नाम की एक जगह है और वहाँ से एक आपको बता दूँ, वहाँ से बोल रहे हैं कि bihar में तीसरे चरण में जो शिक्षा बहाली अब तक cancel नहीं हुआ है, मतलब उसको cancel अभी तक तो नहीं किया है। वैसे पेपर लीक का मामला तुल पकड़ता जा रहा है, मतलब कि भाई वो पीक पर आ रहा है। इसके अलावा एक लोग कह रहे हैं कि bihar लोक सेवा आयोग ने notice जारी कर सफाई की जाँच, सफाई दी की जांच एजेंसी की ओर से पूरा सबूत नहीं मिला है। मतलब कि जो जांच करने वाले एजेंसियां हैं बेसिकली जो इसके ऊपर Evidence इकट्ठा कर रहे हैं, जो इसके ऊपर जांच पड़ताल कर रहे हैं, जो बेसिकली ढूंढ रहे हैं कि सही में लीक हुआ है नहीं, तो उनके द्वारा अभी पूरा सबूत नहीं मिला है bpsc को, तो इसके चलते परीक्षा को रद्द नहीं किया गया है। अभी तक तो उन्होंने cancel नहीं किया है। आर्थिक अपराध इकाई बेसिकली, आर्थिक अपराध इकाई बेसिकली यह है इकोनॉमिक, ठीक है, अपराध मतलब हो जाता है ऑफेंस, और इसके अलावा इकाई मतलब यूनिट। तो मैं आपको बता दूं सिंपल सी बात है, EOU जो है स्टेट bihar में, उनके द्वारा आपको बता दूं ये बेसिकली पुलिस के अंदर आता है, ये है, ये स्टेट पुलिस में आता है आप लोगों का EOU। इसके बारे में आपको क्लियर कट बता दूं, यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, देखिए इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट है ये, ठीक है जी, ये स्टेट गवर्नमेंट bihar के अंदर है, ये bihar के अंदर जो है पटना जिले के वहाँ पर है, bihar स्टेट में पटना जगह पर इनका मेन यूनिट का ऑफिस है, और ये बेसिकली इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट इसको कहा जाता है, आर्थिक अपराध इकाई। तो ये लोगों का काम होता है बेसिकली इन चीज़ों पर एक्शन लेने का और इन सब चीज़ों को देखने का। तो मैं आपको बता दूँ कि अंदर इन्होंने देखिए बेसिकली करा क्या है, आर्थिक अपराध इकाई ने अब तक 270 से अधिक, मतलब कि 270 से भी ज़्यादा अभियुक्तों को शनिवार देर रात, शनिवार देर रात मतलब कि सैटरडे नाइट में, मतलब मिड नाइट आप कह सकते हैं या लेट नाइट कह सकते हैं, रात पटना एम पटना और MP Patna MP M L A M L A court में पेशी, मतलब जो पटना का जो M P M L A court है उसके अंदर में, में जो है आपकी पेशी कराई गई। इन्होंने सैटरडे में वहाँ पर पेशी भी करा दी। आज जैसे हम देखें तो आज आपका है मंडे, मंडे में अट्ठारह तारीख है और इसका मतलब कल सत्रह में सत्रह तारीख में संडे रहा था, यानी कि ये सोलह तारीख को इन्होंने पेशी करवा दी थी, यानी पंद्रह को exam हुआ था। इन्होंने दो सौ सत्तर से भी ज़्यादा लोगों को पकड़ लिया इस चीज़ के ऊपर। बेसिकली स्टेट का जो EOU है, आर्थिक अपराध इकाई है, जो इसके ऊपर काम करते हैं, उन्होंने वन टू हंड्रेड सेवेंटी से भी ज़्यादा लोगों को इसके अंदर पकड़ लिया और उनको वो सोलह तारीख को यानी कि सैटरडे के दिन रात के समय पटना एरिया पे वहाँ पर जो है M P M L M L A court में पेशी कराई गई, उनको वहाँ पर प्रेजेंट किया उन्होंने। और EOU की ओर से कहा गया कि शुरुआती जांच पे पता चला है, मतलब जो वो स्टार्टिंग में जो जांच कर रहे थे उसमें उनको ये पता लगा कि तीसरे चरण की जो परीक्षा में मुख्य प्रश्न मुख्य पूछे गए प्रश्न जो थे वो दो दिन पहले ही तमाम अभियुक्तियों के पास उपलब्ध थे। मतलब जिनको वो लेके गए ना अभियुक्तों, जिनको बेसिकली उन्होंने पकड़ा है, उन, उनको जब लेकर गए कोर्ट में तो वहाँ ये पता लगा कि भाई इनके पास ये चीज़ें ये चीज़ें पहले से ही थी। जो लोग मूर्ख थे, जो बेसिकली पंद्रह तारीख को पढ़ के exam देने जाने वाले थे, उन और वो लोग पढ़ के जाने वाले थे और इनके पास तो पहले से ही ये सारी चीज़ें थी। और ये अभियुक्तों थे बेसिकली अभियुक्तों मतलब होता है जो बेसिकली इसके अंदर पकड़े गए हैं, ठीक है। वो ऐसे 270 से ज़्यादा लोग EOU ने अकेले ने पकड़े हैं और वो लोग कोर्ट में उनको पेश भी करा चुके हैं और उन्होंने वहाँ पर बताया भी है कि भाई इनके पास दो दिन पहले से ही, दो दिन मतलब कितना हो जाता है, 48 आवर करीब पहले, मतलब exam शुरू होने से 50 घंटे पहले किसी के पास पेपर थे, आंसर्स थे सारे। सोचिए 50 घंटे तो कितने होते हैं, मतलब कोई भी आंसर तो अगर ये exam तो डिस्क्रिप्टिव था ही नहीं, ये exam तो एमसीक्यू में था। अगर किसी ने आंसर को ऐसे देख भी लिया कि भाई इस क्वेश्चन का ये, इसका ये, इसका ये, तो वो तो एमसीक्यू में तुरंत जाकर लिख भी आएगा। और ज़्यादा कोई ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं आते इसके अंदर, वही 100-200 इतना ही कुछ होता है। मैंने आपको सारा पैटर्न भी बताया था। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, TRE 3 को लेकर bpsc की सफाई क्या गई है इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ। जो आप देखोगे कि ने प्रेस notice जारी कर कर कहा है कि जो bihar लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित अध्यापक भर्ती के प्रश्न पत्र के कथित रूप से लीक होने के संबंध में जो 16 मार्च को आर्थिक और साइबर अपराध प्रभाग bihar पटना द्वारा प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया। उपलब्ध कराए गए प्रतिवेदन पर आयोग द्वारा की, की गई समीक्षा के क्रम में यह बात सामने आई है कि जो आपका 15 मार्च का जो आयोजित exam रहा था, प्रारंभ होने से पूर्व ही प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में मानक साक्ष्य उक्त प्रति वेतन वेदन में उपलब्ध नहीं है। ठीक है जी, तो मैं थोड़ा आगे बढ़ूँ, मतलब ये लोग ये कह रहे हैं कि यहाँ पर आ, ये जो है इनको बेसिकली bpsc को जो आपका EOU है उन्होंने बेसिकली यही कहा है कि भाई ये दो दिन पहले लोगों को मिल गया था, आ, ये 270 से ज़्यादा लोग हैं जिनके पास ये चीज़ें मिली हैं और इनको हम कोर्ट भी लेकर चले गए थे, तो वो सब चीज़ें उन्होंने बताई हैं bpsc को। तो उसके आगे मैं बढ़ूँ तो इस इसी notice में ये भी कहा गया है कि कथित रूप से प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में आर्थिक और साइबर अपराध प्रभाग जो बेसिकली है, जो बेसिकली आर्थिक मतलब कि इकोनॉमिक और साइबर क्राइम के ऊपर जो काम कर रहे होते हैं बेसिकली स्टेट के अंदर, तो द्वारा विशेष टीम गठित कर उन्होंने एक नई टीम गठित कर 15 मार्च को प्रातः प्रातः 5 बजे ही हजारीबाग स्थित कई स्थानों पर, हजारीबाग आपको बता दूं हजारीबाग एक जिला है, वहाँ पर स्थित स्थित कई थान स्थानों पर अलग-अलग एरियाओं में उन्होंने छापेमारी करी कर उत्तर रटने हेतु सैकड़ों की संख्या में जो लोग उत्तर रट रहे थे बेसिकली जो लोग आंसर को रीड मार रहे थे, ऐसे लोगों को वहाँ पर जो है अभ्यर्थियों में संख्या में अभ्यर्थियों एकत्रित होने एवं छापेमारी के क्रम में मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, प्रिंटर और इसके अलावा देखिए मोबाइल फ़ोन मिले लोगों को वहाँ से। इन लोगों को जो EOU था बेसिकली स्टेट का जो आपका वहाँ पर bihar स्टेट के वहाँ पर जो आपका आर्थिक और साइबर प्रभा साइबर क्राइम का जो आप लोगों का डिपार्टमेंट है, बेसिकली जो स्टेट का जो आपका पूरा bihar स्टेट के अंदर जो आपका वहाँ पर पटना एरिया के वहाँ पर जो आपका इकोनॉमिक और साइबर अपराध यानी कि क्राइम डिपार्टमेंट है, उन्होंने ये बताया कि उन, उन्होंने एक टीम गठित कर ली, मतलब एक टीम बना ली जो कि 15 मार्च को सुबह 5 बजे ही, उन्होंने ऐसा बताया कि उन्होंने 5 बजे ही, मतलब exam होने से शुरू, exam होने से पहले ही, देखिए भाई exam 15 मार्च को होना था, आप सभी को पता है, इन लोगों ने प्रातः 5 बजे, ठीक है जी, प्रातः 5 बजे हजारीबाग स्थित, मतलब जो वहाँ पर एक हजारीबाग एरिया है, वहाँ पर आपके अलग अलग जगहों पर इन्होंने जो है छापेमारी करी, जिसमें इन्होंने बहुत सारे लोगों को, ऐसे अभ्यर्थियों को पकड़ा जो बेसिकली अभ्यर्थी कौन होता है, अभ्यर्थी वो होता है जो exam देने जाने वाला था सेंटर पर, उनको पकड़ा। वो लोग कर क्या कर रहे थे, बेसिकली exam को रट रहे थे, एक जगह पर वो एकत्रित थे, एक जगह पर इकट्ठे होकर वो लोग ऐसा कर रहे थे, वो बेसिकली वहाँ पर सारे को आंसर्स को रटने का काम कर रहे थे, सारे आंसर्स को रीड मार रहे थे कि किस चीज़ का कौन सा आंसर है, किस क्वेश्चन का क्या आंसर है। इसके अलावा छापेमारी के क्रम में मोबाइल फ़ोन भी मिले, लैपटॉप प्रिंटर मिला, बेसिकली लैपटॉप मिला अलग, प्रिंटर, पेन ड्राइव आदि बरामद वहाँ से वहाँ से कर लिए इन लोगों ने, होने की सूचना प्रतिवेदित की गई। ठीक है, आयोग को प्रश्न पत्र, मतलब जो आपका क्वेश्चन पेपर था लीक होने के संबंध में प्रथम सूचना जो है, पहली जो आपको जो इनको notice मिला, जो सूचना मिला, इंफॉर्मेशन मिला, वो 15 मार्च के 15 मार्च 2024 के अपराह्न 2:30 बजे तक उपलब्ध कराई गई, मतलब 2:30 तक इनको इन्फॉर्मेशन मिल गई थी। ठीक है, आयोग को आयोग को बेसिकली क्वेश्चन Paper Leak के जो बात थी वो आपको बता दूं 15 मार्च को दो बज के तीस मिनट तक मिल गई थी। bpsc को बता दिया गया था कि क्वेश्चन Paper Leak है, उससे जुड़ी हुई बातें जो है यहाँ पर दो बज के तीस मिनट तक मिल गई थी, बजे तक उपलब्ध कराई गई। उक्त इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इसके इसके पूर्व मतलब इससे पहले अपराह अपराह्न 12 बजे, मतलब दोपहर में जो 12 बजे की जो आपकी 12 बजे जो आपकी प्रथम पाली की परीक्षा समाप्त हो चुकी थी और द्वितीय पाली की परीक्षा अपराह्न 2:30 से बजे प्रारंभ हो गई थी। तो उसी के बाद 2:30 पर, मतलब इनका exam दोनों समय हुआ है, ऐसा नहीं है कि वहाँ पर पेपर नहीं, नहीं दिया लोगों ने, पहली शिफ्ट भी वहाँ पर लगी है और दूसरी शिफ्ट भी वहाँ पर शुरू कर दी गई थी exam करवाने के लिए। ठीक है जी, तो ये सब लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। इनका notice थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। देखिए, तो bpsc की ओर से कहा गया है कि कथित जो भी आपका बताया जा रहा है कि क्वेश्चन Paper Leak का जो मामला यहाँ पर बता रहे हैं, प्रश्न पत्र मतलब कि क्वेश्चन पेपर का जो लीक का मामला बताया गया है, आर्थिक अपराध इकाई जो बेसिकली है द्वारा अनुसंधानार्थगण कृत अनुसंधानांतर्गत आयोग द्वारा परीक्षा प्रारंभ, मतलब बेसिकली ये बोल रहे हैं अनुसंधान जो आप लोगों का है, बेसिकली इन लोगों का जो आपका इकाई है, जो आपका आर्थिक अपराध इकाई है, उनके द्वारा बेसिकली EOU जो है आप लोगों का, उनके द्वारा सब सब यही बताया गया है। जो उन लोगों ने जैसा इसके अंदर बताया, तो आयोग द्वारा परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व, मतलब कि exam शुरू होने से पहले प्रश्न पत्र और आंसर शीट लीक होने के संबंधित ठोस साक्ष्य की मांग आर्थिक अपराध इकाई से की गई है। मतलब अभी तक इन लोगों के पास अभी इनको ठोस सबूत नहीं मिला, मतलब अभी जो इनके पास प्रूफ है वो ये लोग पूरा डिटेल इसको अभी कंफर्म नहीं मान रहे हैं। मतलब bpsc ने यही कहा है, जो आपका EOU द्वारा हमें डिटेल मिली है, सारी जानकारी मिली है, वो सब हम नहीं मान रहे कि अभी पूरी सही है, क्योंकि अभी जो ऐसी चीज़ें मिली है बेसिकली क्या क्या मिला है आपको बता दूँ। थोड़ा आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर बेसिकली मिला क्या है, यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ। EOU को लैपटॉप, प्रिंटर, पेन ड्राइव और मोबाइल फ़ोन और इसके अलावा आपके जो अभ्यर्थी हैं जो exam देने जाने वाले थे वो लोग मिल गए हैं। जो लोग क्वेश्चन आंसर्स को रीड कर रहे थे, आंसर को रट रहे थे, आंसर को रट रहे थे जिससे कि वो exam में लिख कर आ सकें इस vacancy को निकालने के लिए। और आगे थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा तो वही लिखा हुआ है, तो इसमें साफ साफ यही लिखा है कि अभी तक यहाँ पर bpsc ने यही कहा है, कहा है आपसे ई ओ, EOU से यही कहा है कि भाई इसके अंदर कोई ठोस सबूत लाओ, मतलब कि कोई ऐसा एक्स्ट्रा ऐसा एडवांस जो आपका प्रूफ लाओ इसके ऊपर, जो कि जिससे हम बता सके कि साक्ष्य की मांग आर्थिक अपराध इकाई से की गई है। और मतलब आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पर bpsc ने आपका जो है EOU से ये साफ-साफ कहा है, आर्थिक अपराध इकाई से साफ-साफ यही कह दिया है कि भाई इसके अंदर कोई स्ट्रॉन्ग Evidence या प्रूफ लेकर आओ तो हम फिर उसके बाद इसके अंदर देखते हैं क्या करना है। और ठोस साक्ष्य एवं वांछित सूचनाएं प्राप्त होने पर समीक्ष समीक्षोपरांत फिर उसके बाद जब हमें bpsc कह रहा है कि जब हमें EOU ये सारे इसके अंदर स्ट्रॉन्ग Evidence दे देगा इस चीज़ के ऊपर, लीक के ऊपर, उसके बाद हम इसको फिर दोबारा करा सकते हैं। ठीक है जी, वही कहा है। फिर उसके बाद ही हम फैसला करेंगे कि इस exam को दोबारा लेना है या नहीं लेना। तो क्लियर कट साफ साफ आप यहाँ को यहाँ से आप समझ सकते हैं ये जो इसके अंदर लिखा है। तो मेनली यही है दोस्तों, अभी तक EOU ने काफ़ी लोगों को पकड़ तो लिया है, लेकिन इसके अंदर अभी भी आपके प्रूफ मांगे गए हैं bpsc द्वारा EOU से। अगर वो पूरे स्ट्रॉन्ग प्रूफ यहाँ पर दे देंगे आपके bpsc को, उसके बाद bpsc कंफर्म कर देगा और आपका पेपर cancel करके दोबारा करा लेगा। और अगर ठोस सबूत नहीं दे पाया EOU तो इसके अंदर फिर आपका ये exam मान सकते हैं कि इसी को फाइनल माना जाएगा। थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, इसी के अंदर मैंने एक और यहाँ पर आर्टिकल लगाया हुआ है, ABP न्यूज़ द्वारा एक आर्टिकल है जिसके अंदर यही चीज़ कही गई है, bihar में रद्द होगी तीसरी चरण की शिक्षक भर्ती परीक्षा, जानिए bpsc ने क्या कहा। तो ये भी लोग वही चीज़ें बता रहे होंगे जो bpsc ने आज कहा है। बेसिकली bpsc के जवाब के बाद सबने अपने आर्टिकल डाल दिए हैं कि भाई किसको क्या कुछ आया है उनके द्वारा, तो आप यहाँ से समझ सकते हैं। ठीक है, ये वही आर्टिकल रहेगा, कुछ इसमें नया कुछ अलग चेंज नहीं होगा। थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, bihar की बात करूँ तो bihar TRE 3 जो है वो लीक हुआ या नहीं हुआ, तो यहाँ पर आपका देख सकते हैं, यहाँ पर क्या लिखा आ रहा है, यस भाई bpsc TRE 3 leak हुआ है, क्वेश्चन पेपर लीक हो गया है। इसके अंदर 313 लोग ऐसे हैं जिनको अरेस्ट कर लिया है, जो इस, जिनका कनेक्शन था इसके अंदर, और जो आपका इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट है उन्होंने कम से कम यहाँ पर डिटेंड किया है लोगों को, अपने अपने हिरासत में लिया है लोगों को। 270 के करीब ऐसे लोग हैं जो भी एस्पिरेंट जो है वो 270 हैं। ठीक है जी, टोटल लोग जो अरेस्ट हुए हैं वो 313 टोटल लोगों को इन्होंने अरेस्ट कर लिया है और 270 ऐसे लोग हैं जो लोग एस्पिरेंट थे, बेसिकली जो लोग इस exam को देने वाले थे, उनको झारखंड स्टेट के हजारीबाग जिले से अरेस्ट किया गया है। समझ रहे हैं, इन कनेक्शन उन सबका कनेक्शन था इसी Paper Leak के अंदर। तो समझिए इसके अंदर बाहर के लोग तो इंक्लूड है ही, वो तो अरेस्ट हुए, इसके अलावा जो exam देने वाले थे ऐसे 270 लोग भी अरेस्ट वो जो है डिटेन्ड हो गए हैं, बेसिकली वो लोग भी हिरासत में आ गए हैं, इनके पास इनकी कस्टडी में भी हैं। आपको आगे चल के लेकर चलता हूँ। तो bpsc ने कंडक्टेड द टेस्ट, ये exam करवाने वाले थे primary यानी 1 से 5 का और 6 से 8 वालों का exam ऑफलाइन में होना था, सबको पता होगा। और यही exam की बात हो रही है जो लीक हो गया। तो इसमें बता दूं, exam has be has revealed that candidate are charge a large. देखिए देखिए यहाँ पर जो आपका Paper Leak करने वाले लोग थे उन्होंने यहाँ पर साफ साफ कहा, उन, उनके द्वारा कहा, लिया जा रहा था पैसा, उनके द्वारा 10-10 लाख रुपए लोगों से चार्ज हो रहे थे। Exam has revealed that candidates are charge a large amount of answering the question, ठीक है, उनसे मतलब कि आ, आ, candidate are charge a large amount for answering the question, मतलब कि क्वेश्चन के कौन कौन से क्वेश्चन का क्या क्या आंसर है उसके लिए इनसे जो है इतना रुपया चार्ज हो रहा था। बेसिकली इनको आंसर शीट देने के लिए इतना सब कुछ हो रहा था, ठीक है। सम अभ्यर्थी, मतलब इसमें से कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका ये भी कहना है कि भाई ये exam cancel होना चाहिए कि और that the authority should take strict action. इसके अलावा जिन लोगों ने इसके अंदर अपना लीक करवाने के लिए जो इसके अंदर रोल निभा रहे थे, बेसिकली जो लोगों का लीक करवाने में सहयोग था उनके खिलाफ तो एक्शन लो और हमारा पेपर cancel करके दोबारा ले लो, ऐसा उन लोगों का कहना है जो बेसिकली एक इंटेलिजेंट लोग हैं या वो लोग हैं जिनको अपना आराम से exam निकाल कर vacancy चाहिए, उनके द्वारा ये चीज़ें कही गई हैं। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यही चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है, इसमें आप आर्टिकल्स रीड कर लेना, जिस चीज़ जिसके भी आपको आर्टिकल पढ़ने हो सारे आपको मिल जाएंगे, ये इंटरनेट पर मिल जाते हैं। थोड़ा आगे बढ़ते हैं इसी के अंदर। अब देखिए मैं आपको बता दूं bpsc 3 की जो लीक, 3 का जो आपका लीकेज की बात है कि भाई Paper Leak हुआ है नहीं हुआ, तो उसकी कंफर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ। तो कंफर्म that the ये जो पेपर है हैड लीक्ड, ये कंफर्म हो गया है कि Paper Leak हुआ है, लेकिन bpsc ने कंफर्म, ये लोग कह रहे हैं कि bpsc ने कंफर्म कर दिया कि Paper Leak हुआ है, जो इस दिन के दोनों शिफ्ट में हुआ था, दोनों शिफ्ट का Paper Leak हुआ है और ऐसा कंफर्म कर दिया गया है bpsc द्वारा, लेकिन अभी तक पूरे प्रूफ नहीं मिले तो थोड़ा इंतजार कर लो, ठीक है। हम भी मान लेते हैं चलिए कि लीक हुआ है, bpsc ने कहा है चलिए हम मान लेते हैं कि लीक हुआ है, लेकिन थोड़ा सा इसमें सब्र करो, थोड़ा इंतजार कर लो, जबकि पूरे प्रूफ ना आ जाए तब तक आप ऐसा ना बोले कि इसको हम कंफर्म मान रहे हैं लीक के मामले में, ठीक है। बट जो bpsc ने जो डिसएग्री डिसएग्री आप देख सकते हो कि ये लोग ये लोग सहमत नहीं है इसके ऊपर और साफ साफ कह रहे हैं कि EOU जो आप लोगों का है उन्होंने क्लेम करा है कि पेपर जो है लीक हो चुका है। तो बेसिकली स्टेट के अंदर ही आप लोगों का EOU है, जो उस उन्होंने तो कहा है कि Paper Leak है, लेकिन bpsc इसको मना कर रहा है। जो recruitment करवाने वाले थे, जो लोग exam करवा रहे हैं, वो लोग मना कर रहे हैं इसके अंदर, और EOU है, जो बेसिकली इन चीज़ों के ऊपर काम करता है, जो बेसिकली क्राइम क्राइम जो हो रहे होते हैं उसके ऊपर और अपराध जो होते हैं लोगों द्वारा उसके ऊपर ये लोग काम करते हैं। बेसिकली उन सब लोगों को पकड़ते हैं जो इसके अंदर, इसके अंदर मिले हुए होते हैं, और उनके द्वारा तो कहना है कि लीक है, लेकिन bpsc जो है, जो इस exam को करवा रहे थे, जिनके द्वारा recruitment करवाया जा रहा था, वो लोगों का अभी इसमें मानना नहीं है कि लीक हुआ है, जब तक कि उनको स्टिल नीडेड Evidence, तो उनको स्ट्रॉन्ग Evidence चाहिए, स्ट्रॉन्ग प्रूफ चाहिए इसके लीक के मामले में, ठीक है जी। तो अभी आप नहीं मान सकते कि लीक है। पुलिस ने जिनको भी अरेस्ट किया है उनके पास देखो क्या क्या मिला है, क्वेश्चन पेपर मिले हैं और कंप्यूटर्स मिले हैं, लैपटॉप्स मिले हैं, प्रिंटर्स, पेन ड्राइव वगैरह चीज़ें मिली हैं। तो ये सब चीज़ें वो हैं जो इनके पास से मिली हैं, जो कि लीक करवा रहे थे, आप देख सकते हो, ठीक है। अब ये सब किस किस ने कहा है तो मैं आपको बता दूं, ये जो ऊपर वाला पैराग्राफ है, यहाँ पर ये दो, यहाँ पर ये इन सब द्वारा कहा जा रहा है, ये आप देख सकते हो न्यूज़ आर्टिकल चल रहे हैं। बेसिकली ये जो भी लोग हैं इनके द्वारा ये सब कहा जा रहा है। तो मैं आपको साफ साफ क्लियर बता देता हूँ कि यहाँ पर bpsc ने अभी एग्री नहीं किया है, तो थोड़ा इंतजार कर लेना दो चार दिन का। थोड़ा आगे चलते हैं, मैं आपको आज का notice दिखा देता हूँ, जो आपका ये आज का प्रेस विज्ञप्ति है उसका मैं आपको बता देता हूँ। भाई 15 मार्च 2024 का जो exam था वो उसको ये लोग कह रहे हैं कि जो आपका exam रहा था कि प्रश्न पत्र के कथित रूप से लीक होने के संबंध में जो आपका 16 मार्च को आर्थिक एवं साइबर अपराध प्रभाग bihar पटना द्वारा प्रतिवेदन उपलब्ध कराया गया। उपलब्ध कराए गए प्रतिवेदन पर आपको बता दूं आयोग द्वारा की गई समीक्षा के क्रम में यह बात सामने आई है कि भाई आपका जो 15 मार्च 2024 को आयोजित परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में मानक साक्ष्य उक्त प्रतिवेदन में उपलब्ध नहीं है। मतलब कि अभी तक कोई, फिर वही मतलब ये लोग कह रहे हैं साफ साफ कि अभी एकदम से कोई ऐसा प्रूफ नहीं आया है, लेकिन लीक का तो सब लोग कह रहे हैं कि लीक है, ठीक है। कथित कथित रूप से आपको बता दूं जो लोगों के द्वारा कहा जा रहा है रूप से यहाँ पर प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में आर्थिक एवं साइबर अपराध प्रभाग द्वारा विशेष टीम गठित कर दी गई थी। 15 वही सब बातें लिखी हुई जो मैंने आपको बताई, इन्होंने छापेमारी करी और कितने लोग पकड़े, वो सारी बातें यहाँ लिखी हुई हैं और ये भी इन्होंने बोला है। और साथ ही साथ आप देख सकते हो यहाँ पर इनका दोनों ही शिफ्ट के exam हुए थे अपने अपने समय पे। आपको बता दूँ पूर्व जो आपका दो बजे, जो आपका 12 बजे दोपहर वाला exam, सुबह वाला exam था, मॉर्निंग वाला, वो ख़त्म हुआ था और इसी के साथ इन्होंने सेकंड शिफ्ट को भी जो है प्रारंभ हो गई थी, मतलब कि दोनों ही exam हो गए थे, ठीक है। bpsc ने यहाँ बता दिया है साफ साफ आपके दोनों ही exam कंडक्ट हुए हैं सही से, मतलब सही से मतलब उनको बच्चे जो आपके कैंडिडेट्स थे, जो लोग exam देने गए थे इस vacancy को लेने, उन्होंने exam सही से दे दिया था ये exam, ठीक है, वो लोग exam सबने दे दिया था। अब मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर कथित प्रश्न पत्र लीक का मामला आर्थिक अपराध इकाई द्वारा वही सब बातें लिखी हैं, अनुसंधाना अनुसंधानांतर्गत है। आयोग द्वारा परीक्षा प्रारंभ होने के पूर्व प्रश्न पत्र एवं उत्तर लीक होने संबंधित ठोस साक्ष्य की मांग आर्थिक रूप आर्थिक अपराध इकाई से की गई है। बेसिकली EOU से bpsc ने, भाई देखिए bpsc एक विभाग है, कमीशन है, स्टेट के अंदर वो अलग अलग recruitment कराते हैं, चाहे वो डीएसपी के पोस्ट हो, डीसी के पोस्ट हो, या फिर वो आपके पी पीसीएस यानी कि पब्लिक सर्विस सिविल सर्विस के पोस्ट हो। इसके अलावा teachers recruitment, principal, vice principal recruitment और भी तरह तरह के पोस्ट वो लोग रिक्रूट करते हैं। यानी कि पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर जो भी पोस्टें आते हैं उसके अंदर वो लोग रिक्रूट करते हैं। तो bpsc ने कहा है EOU से, बेसिकली जो स्टेट के अंदर आर्थिक अपराध इकाई है जो इसके ऊपर काम करती है, उनसे कहा है कि भाई एक आपका स्ट्रॉन्ग प्रूफ ले आओ और उससे अगर पता लगता है कि Paper Leak हुआ है तो ठीक है, हम इसको cancel करा के दोबारा exam ले लेंगे। और अगर हमें नहीं पता, हमें अगर प्रूफ नहीं मिलते हैं, कोई ऐसा प्रूफ नहीं मिल रहा जिससे हम cancel ही कराएं इस exam को, ठीक है, तो उसके बाद हम फिर ऐसा करेंगे, इसी को फाइनल मान के हम लोगों के फिर उसके बाद उसी बिहाफ पर लोगों को जॉब दे देंगे, ठीक है। तो ये कंफर्मेशन अभी आना बाकी है। तो ये आज आज ही का notice है, आप यहाँ से देख सकते हैं, ये notice आप देख सकते हो, ये notice आज का ही है। तो आप समझ लीजिए इतना कि आपका Paper Leak है, ठीक है। मैं इसको कंफर्म कर देता हूँ, सत्तर परसेंट से ज़्यादा चांस है आपका Paper Leak है। क्यों लीक है? क्योंकि आप देख सकते हो जब आंसर रटते हुए लोगों को इन्होंने डिटेंड कर लिया है, वो लोगों को जो exam देने वाले थे वो भी दो सौ से ज़्यादा है, और स्पेशली तीन सौ से ज़्यादा वो लोग हैं जो लोग इसके अंदर जिन जो लोग शामिल हैं लीक करवाने के लिए। तो आप समझ सकते हैं काफ, काफ़ी हो जाता है, इतनी सारी जानकारी आई। उसके अलावा उनके साथ उनके साथ क्वेश्चन पेपर मिल रहे हैं, ठीक है। और कब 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 मिल रहे हैं ये? पंद्रह तारीख को ही मिल जा रहे हैं, ठीक है। और आप देखिए पेपर शुरू होने से पहले ये डेटा आपको बता दूं, पंद्रह तारीख को या ये बताया जा रहा है कि पंद्रह तारीख को जो आपका पेपर है ना, ये जो लीक हुआ है इसके अंदर जो भी लोग थे स्पेशली और जो अभ्यर्थी थे, जो लोग इसका आंसर रट रहे थे, अपनी आंसर शीट उनको मिल गई थी, वो लोग उसके बाद इन, इन आंसर्स को जो लोग रट रहे थे उन लोगों के बारे में भी इन्होंने क्लियर करा है कि उनको हमने पकड़ भी लिया, हम उनको कोर्ट भी ले गए, और उसके बाद इन्होंने यहाँ पर कोर्ट तो ये लोग सैटरडे में ले गए थे, exam के अगले दिन ले गए थे, वो अलग चीज़ है, ठीक है। कोर्ट ले जाना अगले दिन था, अगले दिन ले गए थे exam के अगले दिन, लेकिन इन्होंने डेटा इन्होंने दे दिया था bpsc को, इन्होंने दोपहर में दो बजे तक डेटा दे दिया था, डिटेल्स दे दी थी इन लोगों के बारे में जो आंसर्स को रट रहे थे। तो समझिए, तो इसीलिए अब अब वो कह रहे हैं कि bpsc का कहना यह है कि आंसर तो कोई भी रट सकता है, कोई भी exam अभ्यर्थी देने वाला आंसर तो रटेगा ही ना exam निकालने के लिए, आंसर रटेगा, पेपर्स के बाद जानकारियों को पढ़ेगा, तभी तो वो exam निकाल पाएगा। तो इनके द्वारा तो साफ यही कहना है कि अभी कोई आप एक्स्ट्रा एक एडवांस जो है स्ट्रॉन्ग Evidence तो नहीं लाए हो, पहले वो ले आओ, उसके बाद ही हम मान लेंगे। वही चीज़ यहाँ लिखी हुई है, ठीक है।
देखिए वही लिखा है, आयोग को प्रश्न पत्र लीक होने के संबंध में प्रथम सूचना, मतलब कि पहली इंफॉर्मेशन bpsc को कब मिल रही है, bpsc को मिली है 2:30 बजे तक उपलब्ध कराई गई। मतलब कि जो आपका EOU है उन्होंने 2:30 जो आपका समय हो रहा था दोपहर में, उस समय पर तो bpsc को ये बताया है, ये बताया है कि आपका ये Paper Leak हो गया है। ये चीज़ bpsc को कब बताया जा रहा है, 2:30 पर, दोपहर के 2:30 पर तो bpsc को पता लग रहा है कि भाई पहला हमारा Paper Leak हो गया है, जो सुबह में हो रहा था वो भी और अभी वाला भी दोनों लीक हो गया है। ये हमें 2:30 पर पता लगा है। ये bpsc ने कहा है कि उनको 2:30 पर पता लगा है। अब ऑब्वियस सी बात है, जब exam करवाने वालों को ही 2:30 पर पता लगेगा तो तब तक तो भाई पहला exam भी खत्म हो लिया और दूसरे शिफ्ट का exam भी शुरू हो गया। अब ऐसा तो है नहीं कि आधे एक घंटे exam चला उसके बाद लोगों को कह दिया सेंटर से भागो, ऐसा तो नहीं कर सकते। अगर लीक का पता भी लगा है तो हमें तो सिर्फ इतना ही पता लगा है ना कि लीक हुआ है, हमें कोई प्रूफ थोड़ी मिले हैं। तो अभी तक आपको बता दूँ 2:30 जो था आप लोगों का 15 मार्च का जो 2:30 समय हो रहा था दोपहर में, उस समय पर सिर्फ bpsc को इतना पता लगा था कि Paper Leak हुआ है, ठीक है। तो जब आपको पता ही नहीं है कि Paper Leak हुआ है तो आप कैसे सेंटर पे बोल सकते हो कि भाई cancel exam cancel, आप घर जाओ, या फिर cancel हो गया आप अब ये दोबारा होगा, ऐसा आप नहीं कर सकते ना, क्योंकि आपको जब पता ही लेट लग रहा है। तो इसी वजह से आपको बता दूँ कि आपका जो bihar स्टेट का जो Paper Leak का मामले मामले के बारे में जो बात है पूरी, इसके अंदर साफ साफ क्लियर हो जा रहा है कि 2:30 पर तो bpsc को ही खुद पता लगा है, तो वो पेपर cancel उस दिन करा नहीं सकते थे। सेकेंड शिफ्ट का भी उनके हाथ में नहीं था cancel कराना, क्योंकि उनको सिर्फ इन्फॉर्मेशन मिली थी, प्रूफ नहीं मिले थे उस दिन उस समय तक। तो इसीलिए आपका पेपर दोनों शिफ्ट का कंडक्ट हुआ सक्सेसफुली। लेकिन पेपर तो हो गया, पेपर देकर लोग अपने अपने घर चले गए। लेकिन उसके बाद उसके बाद आप देखोगे कि 16 मार्च को ये लोग कोर्ट में लेकर गए, MP MLA court में लेकर गए, EOU द्वारा ये भी जितने भी लोग थे इनको कोर्ट में लेकर गए थे सैटरडे नाइट में, ठीक है। उस समय ये लोग कोर्ट में लेकर गए थे उन सब लोगों को, और वहाँ उन्होंने बताया था इनके पास तो 2 दिन पहले से ही था सारा पेपर, ये सब लोग तो ये सारा पेपर देख कर बैठ चुके थे और ये लोगों का प्लानिंग था फुल फुल कि भाई अब बस पेपर में जाना है और सारे आंसर्स को लिख कर आ जाना है। 2 दिन पहले इनके पास सारा कुछ था। और उस और ये हम कैसे बता पा रहे हैं, इनके पास हमें लैपटॉप मिला है, इनके पास से हमें प्रिंटर मिला है, पेन ड्राइव मिला है। अब लैपटॉप प्रिंटर तो हर किसी के पास हो सकता है, ठीक है, पेन ड्राइव वगैरह भी हो सकता है, ये सब चीज़ें तो हर किसी के पास हो ही सकती है। लेकिन इनके पास क्वेश्चन पेपर भी मिले हैं EOU को, ऐसा कहा जा रहा है, और भी बातें कही गई हैं, ठीक है। तो इसी वजह से मैं आपको बता दूं bpsc 1 वीक के अंदर यानी कि 25 मार्च तक कंफर्मेशन कंफर्म करेगा इसके ऊपर कि आपका Paper Leak हुआ है नहीं हुआ, जैसा कि तब तक उसको Evidence मिल जाएगा, ठीक है जी। तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे सारी जानकारी, तो आप मान सकते हैं कि आपका Paper Leak है, 70% चांस है, ठीक है। तो यानी कि आपका exam दोबारा कंफर्म्ड मान सकते हैं आप लोग, तो प्रिपरेशन कर लेना और bpsc भी इसको 1 वीक के अंदर कंफर्म कर ही देगा, ठीक है जी। कोई डाउट वगैरह हो तो कमेंट में बताएं, इस जानकारी को पूरे दुनिया भर में पहुंचा दें। मैं आपसे मिलूंगा जल्द ही, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।